ये रोवन अन्यों आश्मिका हलो अब्रीवान दूस्तो आपने नोटिस किया होगा कि कुछ टाइंब से बीटीएस आर्मी को सेड नीज मिलती ही जा रही है वहीं कुछ आर्मी अभी भी इस बाग को एकसेप नहीं कर पा रही है कि बीटीएस मेंबर जिन इस मन्त के एंड तक हम सभी को छोड़ का पूरे दो साल के लिए अपनी मिलिटरी सर्विस के लिए चले जाएंगे और इस सब के बीच एक और सेड नीज की अनॉंस्मेंट हो गई है जिसे जानने के बाद आप और भी डिसपॉइंटेड हो सकते हैं तो मैं आपको इस नीज के बारे में बताऊं उससे पहले अगर आपने अभीतर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए साथे नोटिफिकेशन बेल भी ओन कर लीजिए जिसे बीटीएस की कोई भी नीज आपसे मिस ना हो दूस्तो अगर आप एक बीटीएस आर्मी हैं तो अपने अपने फोन में वीलाइब एप को डाउनलोड कर ही रखा होगा क्यूंकि यही वो एप है जिस पर हमारे फेवरिट बांगतन वईस लाइव आकर हम सबसे चिटचैट करते हैं और हम सब भी इस एप को लेकर इतने कंसर रहते हैं कि इस एप का नोटिफिकेशन बेल भी आन रखते हैं यह सोच कर कि हमसे कोई भी बीटीएस की लाइव चैट मिस ना हो जाए लेकिन अब आपको यह एप अपने फोन से हटा देना चाहिए क्योंकि इस साल के एंड तक यह एप बंद हो जाएगा जिसका मीनिंग यह है कि आप हमें हमारे फेवरिट बॉइस वी लाइप पर नज़र नहीं आएंगे अगर डेटेल में बात करें तो हाइव लिविस कंपनी ने कुछ टाइम पेले ही वी लाइप एप को पर्चेस कर लिया था लेकिन हाइव लिविस कंपनी के सभी आटिस्ट के सासाँ अधार आटिस्ट भी वीवर्स एपी यूज़ कर रहे थे जिस बज़े से V-Live app का proper use नहीं हो पा रहा था इसलिए company ने decide किया कि अब वो इस साल के end तक इस app को terminate कर देगी हलाकि इसके साथ ही company ने ये भी clear कर दिया कि इस app पर जो भी उनके favorite artist का जो भी content है वो viewers app पर transfer कर दिया जाएगा और इस news के viral होने के बाद से army यही कह रही है कि वो V-Live app को काफी miss करेंगे क्योंकि V-Live app कभी भी hang नहीं होता था वहीं जब भी viewers app को use करते हैं तो वो हमेशा out of service हो जाता है जैसा कि हमने Busan concert के time देखाता है इसलिए global army इस बाद से काफी परेशान है कि कहीं viewers app पर फिर से ऐसा ना हो इसलिए काफी army अभी भी यही demand कर रही है कि V-Live app को continue किया जाए वेल इस बारे में हम सब कुछ नहीं कह सकते कि हाइब levels V-Live app को continue करेगी या नहीं हाला कि हाइब levels की announcement के बाद हमें मान लेना चाहिए कि अब V-Live app को continue नहीं किया जाएगा दोस्तों आपका क्या कहना है इस बारे में हमें comment section में बताएं हम मिलेंगे आपसे next video में till then take care and sarangyo